अहंकार कभी भी मनुष्य को मनुष्य बनकर नहीं रहने देता, इसलिए कभी भी अहंकार या घमंड नहीं करना चाहिए। नमस्कार, सत श्री अकाल। आज की इसी मोटिवेशन लाइन के साथ मैं आपका दोस्त अजय शर्मा आपके लिए लेकर आया हूँ एक ज़बरदस्त टॉपिक जो सिख धर्म से संबंधित है। तो दोस्तों, जितने भी आपके एग्ज़ाम्स होते हैं, वन डे एग्ज़ाम्स, चाहे वो सेंट्रल लेवल का हो चाहे वो स्टेट लेवल का हो, उन सभी के अंदर सिख धर्म से संबंधित जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो मैं आपको इस वीडियो के दौरान करवाऊंगा। और दोस्तों, ये जो क्वेश्चन है वो प्रीवियस एग्ज़ाम्स के एनालिसिस करने के बाद मैं आपको करवा रहा हूँ। जितने भी आपके एनटीपीसी और रेलवे ग्रुप डी, एसएससी, जितने भी आपके एग्ज़ाम्स होते हैं उन सभी के अंदर ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे और प्रीवियस एग्जाम्स के अंदर पूछे जा चुके हैं दोस्तों। तो दोस्तों, इस वीडियो के दौरान मैं आपको सिख धर्म के गुरुओं के नाम भी याद करवाऊंगा, वो भी एक ट्रिक के माध्यम से। और दोस्तों, मेरा आपसे वादा है कि आप एक ट्रिक, इस ट्रिक से गुरुओं के नाम कभी भी नहीं भूलोगे। और मेरा एक रिक्वेस्ट आपसे, मेरी एक रिक्वेस्ट आपसे कि प्लीज़ वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखें अगर आपको सिख धर्म के गुरुओं के नाम याद रखने हैं तो। तो शुरू करते हैं आज की हमारी ये वीडियो, सिख, सिखों के दस गुरुओं के नाम। ट्रिक है दोस्तों ये, इस ट्रिक को आप याद कर लीजिएगा पक्का। एक इस ट्रिक को याद करने के बाद आप सिख धर्म के जितने भी दस गुरु हैं उनके नाम कभी भी नहीं भूलोगे, ज़िंदगी में कभी नहीं भूलोगे। तो ट्रिक है हमारी, गुरु का अंग अमर है राम जैसा आज भी, हर जी आर के थैंक गॉड यानी टी जी। तो गुरु का अंग अमर है राम जैसा आज भी, हर जी आर के टी जी। गुरु से हो गया सिख, सिख धर्म के जो पहले गुरु है गुरु नानक देव जी, गुरु नानक देव जी। अंग से हो गया गुरु अंगद देव जी, अंग से क्या हो गया गुरु अंगद देव। अमर से हो गया गुरु अमरदास जी। और राम से क्या हो जाएगा गुरु रामदास, गुरु रामदास जी, सिखों के चौथे गुरु गुरु रामदास जी। और आज से क्या हो जाएगा अर्जुन, गुरु अर्जुन देव जी, जो कौन थे सिखों के पांचवें गुरु। और आगे मैंने लिखा है हर जी आर के, हर मैंने कॉमन लिया है और जी आर के जो है वो ब्रैकेट के अंदर लिया है। जो जी आर के जो सिखों के तीन गुरु हुए थे, छठे, सातवें और आठवें, उनके नाम सभी के नाम के आगे हर लगता है दोस्तों। क्या लगता है? हर। इसलिए मैंने हर जो है वो कॉमन लिया है। और लास्ट में क्या है टी जी यानी थैंक गॉड। थैंक गॉड जो हम बोलते हैं ना, किसी भी काम को पूरा करने के बाद हम क्या बोलते हैं, भगवान का शुक्रिया अदा करते हैं, भगवान का धन्यवाद करते हैं, हम भगवान को थैंक यू बोलते हैं। तो हम क्या बोलते हैं थैंक गॉड। इसमें क्या होगा टी और जी जो है वो कॉमन निकालेंगे।
तो हम देखेंगे छठे, सातवें और आठवें गुरु के नाम। हर जी आर के, हर जी, जी से देखेंगे, जी से क्या होगा? गोविंद, हर गोविंद, श्री गुरु हर गोविंद जी। आर से क्या होगा? हर आर, हर राय जी, गुरु हर राय। के से क्या होगा? किशन, गुरु हर किशन जी। T G, thank God में टी और जी जो है वो मेन है। टी से क्या होगा? गुरु तेग बहादुर, गुरु तेग बहादुर जी। गॉड में जी कॉमन है, जी से क्या होगा? गुरु गोविंद जी। एक बार फिर से देख लेते हैं इस ट्रिक को। गुरु का अंग अमर है राम जैसा आज भी, हर जी आर के टी जी। तो गुरु से हो गया गुरु नानक देव जी, अंग से हो गया गुरु अमरदास जी, अमर से हो गया गुरु अमरदास जी, राम से हो गया गुरु रामदास जी, आज से हो गया गुरु अर्जुन देव जी, और हर जी से हो गया गुरु हर गोविंद जी, और हर आर से हो गया गुरु हर राय जी, और हर के से हो गया गुरु हर किशन जी। और लास्ट में हम बोलते हैं किसी भी काम को पूरा करने के बाद भगवान का शुक्रिया अदा करते हैं, यानी भगवान को थैंक यू बोलते हैं, तो लिखेंगे थैंक गॉड। तो इसमें टी और जी जो है वो मेन है। टी से हो गया गुरु तेग बहादुर जी और जी से हो गया गुरु गोविंद सिंह जी। तो हम अब देखते हैं सिखों के दस गुरुओं के नाम सीरियल वाइज। फर्स्ट है गुरु से हो गया गुरु नानक देव, अंग से हो गया गुरु अंगद देव, गुरु से गुरु नानक देव। तो गुरु नानक देव जी जो है उन्होंने सिख धर्म की स्थापना का जो श्रेय है वो गुरु नानक देव जी को जाता है। और गुरु नानक देव जी का जो जन्म है वो हुआ था दोस्तों पंद्रह अप्रैल चौदह सौ उनहत्तर को। कब हुआ था? पंद्रह अप्रैल चौदह सौ उनहत्तर को। और कहाँ पे हुआ था? तलवंडी जो पंजाब में स्थित है, वहाँ पर गुरु नानक देव जी का जन्म हुआ था। और अब इसको ननकाना साहिब के नाम से भी जाना जाता है। और इनकी मृत्यु हुई थी दोस्तों पंद्रह सौ अड़तीस में, जो गुरु नानक देव जी है उनकी मृत्यु हो गई थी। और दूसरे गुरु तो कौन थे? अंग, अंग से गुरु अंगद देव, गुरु अंगद देव जी। गुरु अंगद देव जी का जन्म हुआ था पंजाब के फिरोजपुर में, फिरोजपुर नामक शहर में इनका जन्म हुआ था और पंद्रह सौ चार में इनका जन्म हुआ था दोस्तों। और अब देखेंगे कि तीसरे गुरु, सिखों के तीसरे गुरु कौन थे? सिखों के तीसरे गुरु ट्रिक के माध्यम से हम देखे देखने की कोशिश करते हैं तो ट्रिक में है अमर, तो कौन थे? गुरु अमरदास जी। गुरु अमरदास जो है वो सिखों के तीसरे गुरु हुए थे और इनका जन्म हुआ था पाँच मई फोर्टीन सेवेंटी नाइन में, पाँच मई फोर्टीन सेवेंटी नाइन में। और सिखों के चौथे गुरु, चौथे गुरु कौन हुए? राम, राम से गुरु रामदास जी। गुरु रामदास जी जो है वो सिखों के चौथे गुरु हुए थे। और इनका जन्म हुआ था दोस्तों पंद्रह सौ चौंतीस में, लाहौर में इनका जन्म हुआ था। और मेन इंपॉर्टेंट बात क्या है कि गुरु रामदास जी ने अमृतसर शहर की स्थापना की थी। किसकी की थी? अमृतसर शहर की स्थापना की थी। नेक्स्ट हम देखेंगे पांचवें गुरु, सिखों के पांचवें गुरु, गुरु अर्जुन देव जी। गुरु अर्जुन देव जी जो है वो सिखों के चौथे जो गुरु थे गुरु रामदास जी, उनके पुत्र थे। किसके पुत्र थे? सिखों के चौथे गुरु गुरु रामदास जी के पुत्र थे। और इनका जन्म हुआ था 15 अप्रैल पंद्रह में। ठीक है दोस्तों, और इन्होंने क्या किया था, गुरु रामदास जी जो थे इनके पिताजी, उन्होंने तो अमृतसर नगर की स्थापना की थी और इन्होंने स्वर्ण मंदिर, जिसको आप हरमंदिर साहिब जिसको बोलते हैं हम, उसका निर्माण करवाया था दोस्तों। तो हरमंदिर साहिब इम्पोर्टेंट है आपके हर एग्जाम के लिए कि हरमंदिर साहिब जी का निर्माण किसने करवाया था। तो गुरु अर्जुन देव जी जो सिखों के पांचवें गुरु हुए थे, उन्होंने गुरु अर्जुन देव जी ने, सिखों के पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव जी ने स्वर्ण मंदिर का यानी हरमंदिर साहिब का निर्माण करवाया था। और यही वो गुरु थे दोस्तों जिन्होंने आदि ग्रंथ, आदि ग्रंथ साहिब यानी गुरु ग्रंथ साहिब जिसको हम बोलते हैं सिखों के, उसकी रचना की थी। गुरु ग्रंथ साहिब जी की रचना किसने की थी? गुरु अर्जुन देव जी ने। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे छठों, सिखों के छठे गुरु। सिखों के छठे गुरु कौन थे? छठे, सातवें और आठवें कॉमन है, हर हर नाम जो है वो कॉमन है। आगे हम आगे है जी आर के, जी आर के, हर जी आर के। छठे गुरु को हम याद करने की कोशिश करेंगे। हर जी, हर जो है वो छठे, सातवें और आठवें जो गुरु हुए थे उनके नाम के आगे कॉमन है, इसलिए मैंने हर जो है वो कॉमन निकाली है। तो छठे गुरु पढ़ने की कोशिश करते हैं। हर जी, हर जी से क्या मतलब होता है? हर गोविंद, गुरु हर गोविंद जी। गुरु हरगोविंद जी जो है वो सिखों के छठे गुरु हुए थे। और गुरु हरगोविंद जी का जन्म हुआ था 19 जून पंद्रह सौ पिचानवे में, 19 जून पंद्रह सौ पिचानवे में। और दोस्तों अकाल तख्त का निर्माण गुरु हरगोविंद जी ने भी, गुरु हरगोविंद जी ने ही करवाया था। किसने करवाया था? गुरु हरगोविंद ने। सिखों के सातवें गुरु हम पढ़ने की कोशिश करते हैं। सिखों के सातवें गुरु थे हर आर, गुरु हर राय, हर राय, गुरु हर राय। तो गुरु हर राय का जन्म हुआ था सोलह जून सोलह सौ तीस में, सोलह जून सोलह सौ तीस। सिखों के आठवें गुरु, आठवें गुरु कौन थे? हर के, गुरु हर किशन। गुरु हर किशन जो थे वो सिखों के आठवें गुरु थे। नौवें गुरु कौन थे? भगवान का शुक्रिया अदा करने के बाद हम क्या बोलते हैं? किसी भी काम को पूरा करने के बाद हम क्या करते हैं? भगवान का शुक्रिया अदा करते हैं, भगवान को थैंक यू बोलते हैं। हम बोलते हैं ना थैंक गॉड। तो नौवें और दसवें गुरु थैंक गॉड से संबंधित है, यानी टी और जी जो है वो इनमें इंपॉर्टेंट है। टी से क्या बनेगा? गुरु तेग बहादुर, तेग बहादुर, नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर जी। और दसवें गॉड, गॉड में से क्या निकलेगा? जी। जी क्या है? कॉमन मेन है इसमें, गुरु गोविंद सिंह जी, गुरु गोविंद सिंह जी। और गुरु गोविंद सिंह जी जो है इसमें मेन रहेगा दोस्तों गुरु गोविंद सिंह जी, जिनका जन्म हुआ था पटना में सोलह सौ छियासठ को। और खालसा पंथ जो है उसकी स्थापना गुरु गोविंद सिंह जी ने की थी दोस्तों।
और यही वो गुरु हुए थे सिखों के जिन्होंने गुरु के पद को समाप्त करके आदि ग्रंथ, जिसको हम क्या बोलते हैं, आदि ग्रंथ को गुरु ग्रंथ साहिब, आदि ग्रंथ यानी गुरु ग्रंथ साहिब को गुरु मानने को कहा था। क्या कहा था? गुरु गोविंद सिंह जी ने कहा था कि अब जो सिखों के जो पद है, यानी अब तक जितने भी सिखों के गुरु हुए हैं, इन इस गुरु पद को समाप्त कर दिया जाता है और आदि ग्रंथ को जो है वो सिखों का गुरु माना जाएगा आज से। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये ट्रिक थी शानदार जो सिखों के गुरुओं से संबंधित थी। कौन सी थी? सिखों के गुरुओं से संबंधित। गुरु का अंग अमर है राम जैसा आज भी, हर जी आर के थैंक गॉड। ठीक है दोस्तों, गुरु से गुरु नानक देव, अंग से गुरु अंगद देव, अमर से गुरु अमरदास, राम से गुरु रामदास, आज से गुरु अर्जुन देव, हर जी आर के। हर जी आर से मतलब हर से हर गुरु हर गोविंद जी, हर राय, गुरु हर राय, गुरु हर किशन। और थैंक गॉड, थैंक गॉड से टी से गुरु तेग बहादुर और गॉड से जी से गुरु हर गुरु गोविंद जी, गुरु गोविंद जी, जी से गुरु गोविंद जी। ठीक है, तो अब हम पढ़ेंगे सिखों के सिख धर्म से जितने भी आपके एग्जाम्स के अंदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं उनके बारे में। तो फर्स्ट क्वेश्चन अगर आपका उठता है सिख धर्म से तो वो है सिख धर्म की स्थापना का श्रेय किसको जाता है? तो दोस्तों सिख धर्म की स्थापना का श्रेय जो है वो जाता है गुरु नानक देव जी को। गुरु नानक देव जी को। गुरु नानक देव जी का जन्म कब हुआ था? पंद्रह अप्रैल चौदह सौ उनहत्तर को हुआ था दोस्तों, पंद्रह अप्रैल चौदह सौ उनहत्तर को। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है गुरु नानक जी का जन्म कब और कहाँ हुआ था? ये इंपॉर्टेंट है, बार बार आपके एग्जाम्स के अंदर पूछा जाता है गुरु नानक जी का जन्म कब और कहाँ हुआ था। तो पंद्रह अप्रैल चौदह सौ उनहत्तर को गुरु नानक देव जी का जन्म हुआ था और पंजाब के तलवंडी में इनका जन्म हुआ था, जिसको हम ननकाना साहिब भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ननकाना साहिब। तीसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन उठता है यहाँ से, गुरु नानक जी किसके समकालीन थे? गुरु नानक जी किसके समकालीन थे? तो बाबर और हुमायूं के समकालीन थे। किसके थे? बाबर और हुमायूं के। नेक्स्ट है संगत यानी कि धर्मशाला और पंगत यानी कि लंगर की स्थापना किसने की थी? तो इसकी स्थापना जो है वो गुरु नानक देव जी ने की थी दोस्तों, संगत और पंगत। ठीक है दोस्तों, गुरु नानक देव जी ने जो है वो इस प्रथा की शुरुआत की थी। और क्वेश्चन नंबर फाइव अगर उठता है तो वो है लंगर व्यवस्था यानी कि पंगत को स्थायी किसने बनाया था? अब शुरुआत तो की थी गुरु नानक देव जी ने, लेकिन इसको परमानेंट करने का काम किसने किया था? परमानेंट करने का काम किया था गुरु अंगद देव ने। अब गुरु अंगद देव कौन थे?
गुरु अंगद देव थे सिखों के दूसरे गुरु। आप ट्रिक से याद कर लीजिएगा, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, अगर आपने दो चार बार ट्रिक को पढ़ लिया तो मेरा आपसे वादा है कि आप इस ट्रिक से सिखों के सभी गुरुओं के नाम कभी भी नहीं भूलोगे, कभी भी नहीं भूलोगे। नेक्स्ट हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स, अमृतसर को किसने बसाया था? अमृतसर को बसाने वाले गुरु रामदास जी थे। गुरु रामदास जी, गुरु रामदास जी कौन से गुरु हुए थे? सिखों के चौथे गुरु हुए थे दोस्तों, ठीक है, चौथे गुरु हुए थे। और इन्होंने क्या किया था? अमृतसर शहर को बसाया था और इनका जन्म हुआ था लाहौर में पंद्रह सौ चौंतीस में। क्वेश्चन नंबर सेवन अगर हम देखते हैं, सिखों के धार्मिक ग्रंथ जिसको आदि ग्रंथ या गुरु ग्रंथ साहिब जी बोलते हैं, उसकी रचना किसने की थी? तो दोस्तों उसकी रचना की थी गुरु अर्जुन देव जी ने। गुरु अर्जुन देव जी ने। गुरु अर्जुन देव जी कौन थे? सिखों के पांचवें गुरु, सिखों के पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव जी। क्वेश्चन नंबर आठ देखेंगे, अमृतसर में हरमंदिर साहिब का निर्माण किसने करवाया? अमृतसर में हरमंदिर साहिब का निर्माण किसने करवाया था? दोस्तों हरमंदिर साहिब गुरुद्वारे का नाम है, जो एक भारत के अंदर फेमस गुरुद्वारा है। भारत के अंदर नहीं, विदेश के अंदर भी फेमस है। दूर दूर से जो सैलानी है वो यहाँ पर दर्शन करने के लिए आते हैं। और हरमंदिर साहिब को हम स्वर्ण मंदिर भी बोलते हैं। उसका निर्माण किसने करवाया था? उसका निर्माण करवाया था गुरु अर्जुन देव जी ने। किसने करवाया था? गुरु अर्जुन देव जी ने। और गुरु अर्जुन देव जी किसके पुत्र थे? गुरु अर्जुन देव जी जो है वो सिखों के चौथे गुरु गुरु रामदास जी के पुत्र थे। गुरु रामदास जी के पुत्र थे। तो नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन, गुरु हरकिशन जी की मृत्यु किस बीमारी से हुई थी? जो गुरु हरकिशन जी थे सिखों के आठवें गुरु, कौन से गुरु थे? सिखों के आठवें गुरु गुरु हरकिशन जी की मृत्यु किस बीमारी से हुई थी? तो दोस्तों चेचक नामक बीमारी से जो है वो गुरु हरकिशन जी की मृत्यु हुई थी। नेक्स्ट हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर टेन, औरंगजेब को गुरुपद के बारे में सिखों के किस गुरु ने समझाया था? तो औरंगजेब को गुरुपद के बारे में सिखों के गुरु हरकिशन जी ने समझाया था। किस गुरु ने? गुरु हरकिशन जी ने। गुरु हरकिशन जो सिखों के आठवें गुरु थे, उन्होंने औरंगजेब को गुरुपद के बारे में समझाया था दोस्तों। क्वेश्चन नंबर इलेवन देखेंगे, सिखों के दूसरे गुरु कौन थे? तो सिखों के दूसरे गुरु जो थे वो थे गुरु अंगद देव। गुरु अंगद देव। अब सिखों के पांचवें गुरु कौन थे? अब दोस्तों ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिखों के पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव जी। ये बार बार पूछा जाता है क्योंकि स्वर्ण मंदिर का निर्माण, हरमंदिर साहिब जी का निर्माण किसने करवाया था? इन्होंने करवाया था, गुरु अर्जुन देव जी ने। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखेंगे, औरंगजेब ने सिखों के किस गुरु को मरवाया था? तो औरंगजेब ने दोस्तों गुरु तेग बहादुर जी, गुरु तेग बहादुर जी जो सिखों के नौवें गुरु थे। कौन से थे? नौवें गुरु।
उनको मरवाया था दोस्तों। और किस कारण मरवाया था? तो औरंगजेब ने इनको इस्लाम धर्म कबूल करने के लिए बोला था दोस्तों। और गुरु तेग बहादुर जी जो थे उन्होंने इस्लाम धर्म को स्वीकार करने से मना कर दिया था, इसलिए औरंगजेब ने इनको मरवा दिया था दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखेंगे, सिखों के दसवें गुरु कौन थे? सिखों के दसवें गुरु कौन थे? तो सिखों के दसवें गुरु थे गुरु गोविंद सिंह जी। गुरु गोविंद सिंह जी। अब गुरु गोविंद सिंह जी का जन्म कहाँ हुआ था? ये क्वेश्चन है नंबर, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। तो सिखों के गुरु गोविंद सिंह जी जो दसवें गुरु थे उनका जन्म हुआ था दोस्तों पटना में। पटना में इनका जन्म हुआ था। और कब हुआ था? सोलह सौ छियासठ में। सोलह सौ छियासठ में। और गुरु गोविंद सिंह जी जो थे उनकी मृत्यु कब हुई थी? तो दोस्तों उनकी मृत्यु हुई थी सोलह सौ छियासठ में। जन्म हुआ था, जन्म कब हुआ था? सोलह सौ छियासठ में। ठीक है दोस्तों, सोलह सौ छियासठ में। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे मैंने मृत्यु का गलत बता दिया था कि जो गुरु गोविंद सिंह जी जो मृत्यु है उनकी सोलह सौ छियासठ में हुई थी, ये गलत है। उनका जन्म जो है वो सोलह सौ छियासठ में हुआ था। और दोस्तों अगर मैं बात करूँ इनकी हत्या की, आगे क्वेश्चन आ जाएगा, इनकी हत्या से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम्स के अंदर बार बार पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, खालसा पंथ की स्थापना किसने की? तो खालसा पंथ की स्थापना गुरु गोविंद सिंह जी जो सिखों के दसवें गुरु हुए थे उन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे important question, question number seventeen, Guru Gobind Singh ji की हत्या किसने की? तो गुरु गोविंद सिंह जी जो सिखों के दसवें गुरु थे, इनके बारे में बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों। गुरु गोविंद सिंह जी की हत्या गुल खान ने की थी। किसने की थी? गुल खान ने। और कहाँ पर की थी? नांदेड़ में की थी। नांदेड़ जो महाराष्ट्र राज्य के अंदर स्थित है दोस्तों। कहाँ पर स्थित है? महाराष्ट्र राज्य के अंदर। ठीक है दोस्तों, तो ये थे सिखों, सिखों के दस गुरुओं के नाम और सिखों से संबंधित जितने भी आपके एग्जाम्स के अंदर क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको मैं बार-बार बता रहा हूँ कि अगर आपने इस ट्रिक को याद कर लिया तो सिखों के दस गुरुओं के नाम आप कभी नहीं भूलोगे। और वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। कृपया अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए सतनाम श्री वाहिगुरु।